नमस्कार, आपका बहुत स्वागत है और आप देख रहे हैं Prathamesh Jyotish channel. आज की वीडियो में हम जानेंगे कि साल के अंत में यानी 2022 दिसंबर के अंत में शुक्र का गोचर मकर राशि में होने वाला है, तो इस गोचर के प्रभाव से किन राशियों को धन का लाभ होगा। ग्रह और नक्षत्रों के बदलना सबसे बड़ी घटना मानी जाती है। 29 दिसंबर 2022 को शुक्र का मकर राशि में प्रवेश होने जा रहा है। ये साल 2022 का अंतिम गोचर है और इस गोचर से कुछ राशियों को सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा और कुछ राशियों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। आइए जानते हैं कि किन राशियों के लिए साल का ये अंतिम गोचर लाभदायक सिद्ध होगा। इससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। अब बात करें कि शुक्र के परिवर्तन से किन राशियों को लाभ होने वाला है, तो उसमें पहली राशि मेष होगी। साल के अंत में शुक्र का ये राशि परिवर्तन मेष राशि वालों के लिए फलदायी साबित होने वाला है। शुक्र का ये गोचर आपको करियर के क्षेत्र में सफलता दिलवा सकता है। एक तरफ आपको अपने सीनियर्स का मार्गदर्शन मिलेगा, वहीं ऑफिस में भी सहकर्मियों की तारीफ भी आपको मिलेगी। जीवन साथी के साथ चल रहे मतभेद समाप्त होंगे। अपने काम से किसी तरीके की आपको लापरवाही नहीं करनी चाहिए और अहंकार से बचना चाहिए। इस गोचर के दौरान सभी के साथ आपको विनम्रता से पेश आना चाहिए। दूसरी राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के लिए साल का अंतिम गोचर अच्छा रहने वाला है। इस दौरान अगर आप किसी प्रॉपर्टी से संबंधित मामले में निवेश करते हैं तो आपको फायदा होने की पूरी संभावना है। साथ ही आपकी आय में भी वृद्धि होने के स्पष्ट संकेत दिखाई दे रहे हैं। जीवन में सुख सुविधाओं की वृद्धि होगी और जीवन साथी से भी अच्छा सहयोग मिलेगा। अगर अभी तक पार्टनर की तलाश में आप कर रहे हैं तो इस दौरान आपकी इच्छा पूरी हो सकती है। अगर आपको आवश्यक लगे तो इस अवधि में आप ट्रेनिंग या फिर किसी सेमिनार में भाग ले सकते हैं, जिसका कि लाभ आने वाले समय में आपको जरूर मिलेगा। गोचर के दौरान अपनी सेहत का खास ख्याल रखें। तीसरी राशि की बात करें तो वो कन्या राशि है। कन्या राशि वालों के लिए गोचर अच्छा रहने वाला है। कन्या राशि वालों को संतान के मामले में अच्छी खबर मिलने की संभावना बन रही है। अगर कन्या राशि वाले उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए विदेश जाना चाहते हैं तो आपको सफलता हासिल हो सकती है। करियर के नए मार्ग खुलेंगे। लाइफ पार्टनर के साथ चल रहे आपके मतभेद भी दूर होंगे। चौथी राशि है मकर।
ये जातक जिनका कि जीवन साथी के साथ काफी समय से मतभेद चल रहा है, उनके लिए ये समय उत्तम रहेगा। वैवाहिक लोगों के लिए जीवन में नई खुशियां आ सकती हैं। वे एक दूसरे के लिए हर समय मौजूद रहेंगे। आप गैजेट्स और मौज मस्ती के लिए दिल खोल कर खर्च करेंगे, लेकिन आपकी मेहनत की कमाई को व्यर्थ नहीं गंवाना चाहिए। इस गोचर के प्रभाव से आपको अच्छे फल मिलने वाले हैं। इस गोचर के प्रभाव से आपका मान सम्मान में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।